हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Winners Education Point पर। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे sports से संबंधित कुछ फैक्ट पर। स्पोर्ट दोस्तों पीएससी प्रारंभिक परीक्षा के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण विषय होता है और स्पोर्ट से कम से कम आठ से दस प्रश्न कवर अप होते हैं। तो दोस्तों, स्पोर्ट पर आपको अच्छी पकड़ बनाए रखनी चाहिए, क्योंकि स्पोर्ट को अगर आप साथ में लेके चलेंगे तो आपके अच्छे नंबर प्राप्त होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। हमारा जो पहला फैक्ट है वह है पीटी उषा की आत्मकथा का क्या नाम है। तो दोस्तों, पीटी उषा की जो आत्मकथा है उसका नाम है गोल्डन गर्ल। पीटी उषा किस खेल से संबंधित है? तो पीटी उषा जो है वह रनिंग से संबंधित है, अर्थात रेसिंग से इनका संबंध है। इसके पश्चात है हमारा अगला प्रश्न, आइडल्स नामक बुक के लेखक कौन है या किस खिलाड़ी के द्वारा आइडल्स नामक बुक लिखी गई है? तो इसका सही जवाब है सुनील गावस्कर। और जो सुनील गावस्कर जी हैं यह क्रिकेट के महान खिलाड़ी के रूप में जाने जाते हैं। तो इस प्रकार से आपको एक फैक्ट के साथ एक फैक्ट फ्री मिलेगा। इसके पश्चात है cricket my style. Cricket my style के लेखक कौन है? तो क्रिकेट माई स्टाइल के लेखक हैं कपिल देव जी। कपिल देव जी ने हमें 1983 के वर्ल्ड कप में विजय दिलाई थी, जो कि क्रिकेट से संबंधित प्रमुख खिलाड़ी हैं। इसके पश्चात जो अगला फैक्ट है हमारा वह है वाइट लाइटिंग के लेखक कौन है? तो वाइट लाइटिंग लाइटिंग के लेखक जो हैं वह है एलन डोनाल्ड। एलन डोनाल्ड जो हैं वह वाइट लाइटिंग के लेखक हैं। इसके पश्चात है हमारा अगला प्रश्न जो है अर्जुन अवार्ड। तो अर्जुन अवार्ड कब प्रारंभ किया गया था? अर्जुन अवार्ड प्रारंभ किया गया था 1961 में। इसके पश्चात है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है वह प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, नाइन्टी वन नाइन्टी टू में यह स्टार्ट हुआ था। यह किसके द्वारा दिया जाता है? तो यह खेल मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, साथ ही साथ आपको यह तैयारी भी अपनी करनी चाहिए कि यह प्रथम बार कब दिया गया, किसे दिया गया और अभी हाल ही में 2019 का 2020 का किसे दिया गया, आपको यह भी तैयारी आप अपनी करनी चाहिए। तो सर्वप्रथम जो है खेल राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार यह विश्वनाथ आनंदन को दिया गया था। इसके पश्चात हमारा अगला फैक्ट है द्रोणाचार्य पुरस्कार। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार का प्रारंभ कब किया गया? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार का प्रारंभ किया गया था 1985 में इसका प्रारंभ किया गया था। और जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है यह खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है। खेल प्रशिक्षक को दिया जाने वाला यह भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है। इसके पश्चात है क्रिकेट का ऑस्कर किसे कहा जाता है?
तो क्रिकेट का ऑस्कर जो कहा जाता है वह आईसीसी पुरस्कारों को कहा जाता है। इसके पश्चात है प्रथम कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ हुए थे? तो प्रथम कॉमनवेल्थ जो है वह 1930 में हैमिल्टन में हुए थे। हैमिल्टन कहाँ है? तो हैमिल्टन कनाडा में है। फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम कहाँ हुए थे? तो वह 1930 में हैमिल्टन में हुए थे। कॉमनवेल्थ गेम भारत में कब हुए थे? तो दोस्तों आपको यह भी याद रखना चाहिए कि वर्ष 2010 में नई दिल्ली में कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन किया गया था। इसके पश्चात है प्रथम एशियन गेम्स कब हुए? तो प्रथम एशियन गेम्स जो हुए थे वह 1951 में न्यू दिल्ली में हुए थे। तो इस प्रकार से एशियन गेम्स का प्रारंभ भारत से माना जाता है। इसके पश्चात है रणजी ट्रॉफी। तो रणजी ट्रॉफी कब स्टार्ट हुई थी? तो रणजी ट्रॉफी हुई थी 1933-34 में प्रारंभ। और यह जो ट्रॉफी है वह क्रिकेट से संबंधित है और क्रिकेट के अंतर्गत भी यह टेस्ट की जो श्रृंखलाएँ होती हैं, टेस्ट सीरीज या फिर जो टेस्ट होते हैं क्रिकेट में, पाँच दिवसीय टेस्ट होते हैं, उससे संबंधित रणजी ट्रॉफी है और इसमें भारत के अंतर्गत ही जो टीमें हैं वह शामिल की जाती हैं। इसके पश्चात हमारा अगला फैक्ट है ओलंपिक का जो नारा है सिटिशियस, अल्टिस, अल्टीशियस और फोर्टियस। तो इसका अर्थ क्या है? तो सिटिशियस का मतलब होता है और तेज, अल्टीशियस का अर्थ होता है और ऊंचा और फोर्टिशियस का होता है शक्ति का भरपूर प्रदर्शन। तो यह जो है यह ओलंपिक का एक नारा है। इसके पश्चात है हॉकी की अंतर्राष्ट्रीय संस्था कौन सी है? तो हॉकी की जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है वह आई एच एफ है, अर्थात इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। तो हॉकी की अंतर्राष्ट्रीय संस्था कौन सी है? तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन है। दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपने नोट्स स्पोर्ट्स से संबंधित बना सकते हैं, जिसमें आप शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं कि Arjun award start 1961, white lightning के लेखक Allan Donald, cricket my style के लेखक कपिल देव, आइडल्स के लेखक सुनील गावस्कर, पीटी उषा की आत्मकथा गोल्डन गर्ल। तो इस प्रकार से आपको पढ़ने में सहायता मिलेगी और आपको शीघ्र ही याद हो जाएंगे। इसके पश्चात हमारा जो अगला फैक्ट है वह है आईओसी। आईओसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आईओसी का फुल फॉर्म है international Olympic council. International Olympic council. इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो दोस्तों इसका जो हेडक्वार्टर है वह लुसाने में है। दोस्तों आज के हमारे वीडियो में इतना ही। हम कल पुनः उपस्थित होंगे अपनी स्पोर्ट की सीरीज के साथ। दोस्तों हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को अंत तक देखिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप किस विषय से संबंधित प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा या फिर अन्य अन्य जो भी व्यापम की परीक्षाएं हैं तो उनसे संबंधित आपको किस टॉपिक में प्रॉब्लम है, तो हम उस टॉपिक से संबंधित वीडियो आपको शीघ्रातिशीघ्र और यथासंभव उपलब्ध कराने के लिए सदैव तत्पर हैं। दोस्तों हमारे द्वारा दिसंबर 2020।
तक दस हज़ार सब्सक्राइबर का टारगेट रखा गया है। तो दोस्तों, वह आप हमारी मदद कीजिए पूरा कराने में और आपकी जो भी परेशानियाँ हैं, हम आपकी मदद करेंगे उनको पूरा करने में। और दोस्तों, साथ ही साथ आप हमारे मुख्य परीक्षा के नोट्स खरीद सकते हैं। यदि आप हम 2019 की मुख्य परीक्षा या 2020 की मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो शीघ्रति शीघ्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दी गई है, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं और हमारे नोट्स परचेस कर सकते हैं। बहुत ही किफ़ायती दामों में आपको हमारे नोट्स उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जिनके माध्यम से आप अपनी तैयारी को सुदृढ़ कर सकते हैं। और प्रारंभिक परीक्षा के लिए आप हमारी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। मात्र पाँच सौ रुपये में आपको पाँच हज़ार प्रश्न उपलब्ध कराए जाएंगे, जिसके माध्यम से आप पचास एफ एल टीज़ भी दे सकते हैं और अपना मूल्यांकन कर सकते हैं। मात्र पाँच सौ रुपये में आपको हमारी टेस्ट सीरीज उपलब्ध कराई जा रही है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में हमारी स्पोर्ट की टेस्ट सीरीज के साथ।